यह बनाना बूध ही एजिय है इसके लिए हम सबसे पहले सामने के साइट पर जाएंगे यहाँ पर हम लोगोंने Stone Bricks 5 x 5 हम लोगोंने यहाँ पर लगा देनी है यहाँ पर जितनी भी दरम्यान में जगा इसको हम लोगोंने cover कर लेना है और उसके बाद हम लोग ने इसकी साइट पर स्टोन ब्रेक्स टेर हम लोग ने लगा देनी है यहाँ पर हम लोग ने फोर साइट पर भी स्टेर लगा देनी है यहां पर stair लगाने के बाद उपर की side पे सबसे पहले हम लोगोंने stone breaks हम लोगोंने 3 लगा देने एक side पे उसके बाद हम लोगोंने दर्मियान में bridge flex लगाने 3 हम लोग 3 time bridge flex लगाएंगे 3 3 और उसके बाद हम लोगोंने stone breaks 3 लगा देने उसके बाद पिर से हम लोगोंने bridge और उसके बाद last में हम लोग ने यहाँ पर stone breaks लगाने है त्री अभी दूसरी साइट पर आएंगे और यहाँ पर हम लोग ने सबसे पहरे bridge planks त्री लगाने हैं और उसके बाद के last pen हम लोग त्री लगा देंगे और उसके बाद हम लोगे ने लगाने पिर से bridge planks और उसके बाद stone breaks हम लोगे लगा देंगे उसके बाद front side पे आने और यहाँ पर हम लोगे ने left side पे 3 planks लगाने उसके बाद right side पे 3 planks और उपर 1 planks हम लोगे लगा देंगे ये लगाने के बाद उपर की साइट पे जितने भी जगा यहाँ पर हम लोगों ने स्टोन ब्रेक्स के साथ ही इस जगा को कवर कर लिना है यानि इसका रूफ हम लोगों ने स्टोन ब्रेक्स करकना है ये कवर करने के बाद अभी हम लोगों ने इसके साइट पे स्टोन ब्रेक्स टेयर लगानी है यानि यहाँ पर जैसे हम लोगों ने नीचे के साइट पे लगाये थे फोर साइट पे स्टेयर सेम इस तरह हम लोगों ने उपर की साइट पे भी four sides पे हम लोगों ने यहोँ पर stear लगा देनी है Stear लगाने के बाद, अभी हम लोगों ने उपर की side पे फिर से हम लोगों ने stone brick select करनी है और side पे हम लोगों ने एक एक लगा देनी है यानि सबसे पह отвеч साइड पर दर्मyान में उसके बाद side पे देन दर्मयान और side पे और last हम लोग ने दर्मयान में लगा देनी है ये लगाने के बाद अभी हम लोग ने stone bricks tier select करनी है ये हम लोग ने एक अपनी side पे लगाने और एक हम लोग opposite side पे लगाएंगे उसके बाद जितनी भी यहाँ पर दर्म्यान में जगा रहती है न इन सारी जगों पर सेम इस तरह हम लगा देंगे stairs stairs लगाने के बाद अभी हम लोगोंने सामनी की साइट पर सबसे पहले यहाँ पर ओक डोर हम लगा देंगे दोल लगाने कि पाद अंदर की साइट पर आणना है और यहाँ पर हम ल gustado है पहले ग्रेज बेल्ड लगा देना है और उसके बाद हम लोगे यहाँ पर टू चेस्ट लगा देंगें लिफट साइट पर और उसके बाद राइट साइट पर हम लोगों ने एक फादनिस रखनी है और उसके बाद हम लोगों ने एक ग्राफ्टिंग टेबल रखना है और उसके बाद लेटेन और दूसरी साइट पर फ्लावर पोर्ट और उसके उपर हम लोगों ने फ्लावर रख देना है यह रखने के बाद अभी हम लोग ने यहाँ पर एक आर्मर स्टेन रखने लगा दिने और उसके बाद हम लोग ने आर्मर पेना देने आप लोग कोई भी आर्मर पेना सकते हो यह पेनाने के बाद अभी हम लोगों बाइर के साइट पर जाते हैं यहां पर बाइर के साट बे जाने के बाद यह बन गया हमारा स्मॉल केसल हाउस इन माइनक्राफ्ट और अगर आप लोग को कोई मसला आ रहा हो इस वीडियो में तो आप लोग मुझे कमेंट में बता देना और अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइ